यह क्या जिले जी आप इतने अमीर है तिर्वी बेटी की शाधी मंदिर में करवा रहे हैं अरे छोड़ो यहां शाधी करवाने वाले सभी गरीब लोग होते हैं ऐसा सोचते हो क्या फिर यह सब राम नारायन जी के कारण है जिसकी भी शाधी यहां पर होती है उनके आशिरवात से उसका जीवन सुखी रहता है क्या आप जोती श्री राम नर्यान के बारे विवाद कर रहे हैं? आप वही विवाह केवल दो दिलों और आत्माओं का मिलन नहीं है बलकि दो कुंडलियों का मिलन है विवाह का मुहूरत भी उचित होना चाहिए प्रभू भीमेश्वर स्वामी जी की करपा से मैं कामना करता हूँ कि आप सभी का जीवन सुख में हो वो एक महान जोतिश है उनकी भविश्वानी सही होती है फिरतों के परिवार्गे कभी बुरा हो ही नहीं सकता लेकिन दुर्भागे से उनकी बैटी की शादी होने के बाद भी चलते हैं पाताना तो मारी शादी नहीं होती और ना ही मैं आपकी पत्नी होती और ना ही आपका बेटा अच्छा तुम्हारे भाई के आर्मी में पोस्टिंग अब होगी नेक्ष्ट वी की होगी वह भी राजस्तान में तो मैडम के पिता शादी के खिलाव थे कास्ट पराबलम नहीं तो फिर jaidat का प्राबलम होगा मैडम ऐसी बात नहीं हें तो फिर और क्या मैडम हमारी कुंडली नहीं मिल रही थी और अगर हमने शादी कर ली तो जब हमारा बच्चा एक साल का हो जाएगा तो हम दोनों की मौत हो जाएगी इसलिए पिता जी शादी के खिलाब थे समझ गया मैडम आपका बेटा एक साल का हो गया है और अभी तक कोई भी अशुम कार्य नहीं हुआ है यहीं बताने के लिए आप अपने पिता के बास जा रही है है ना मैडम हंड़ेट परसंट यहीं बात है लेकिन यह अभी तक एक साल का नहीं हुआ है अभी तक नहीं हुआ कल ही इसका पहला जरम दिन है कल है क्या बच्चा चुपोने का नाम ही नहीं ले रहा है हम क्या करें रुक जाओ इस तरह के विवाह से पैदा हुए बच्चे की कोई उचित कुंडली नहीं होगी मैं इसका साया भी अपने घर पर नहीं पढ़ने दूगा हम बच्चे को अनाथ की तरह कैसे छोड़ सकते हैं बताईए बात उसे छोड़ने की नहीं उससे हमेशा छुटकारा पाने की हो रही है उसे उसके दादा दादी के हवाले कर दो है शवू की अंतिम संस्कार की तैयारी करो अब चलो कयुति कयो कर भजकी मुपारा दादीा वे वे वूपपारा अार्वह कर दो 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 अज़िए उस बच्चे को मत चुओ यह उसकी कुंडली में पापा आप मानते हैं कि हमारे भाग्य को लिखने की शक्ति भगवान के पास है लेकिन उस भाग्य को फिर से लिखने की शक्ति इंसान के प्यार में है ऐसा मैं मानता हूं यह मेरा भांजा है और यह मेरे साथ रहेगा फिर चाहे इसमें आपकी अनुमती हो या ना हो और जो कि उस पहा मार fewer झाल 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 लंदन से हम लोग अपना फोता लेने आये हैं ये कहीं नहीं जाएगा लगिन अगर आप इसके साथ रहना चाहते हैं तो मेरे घर चलिए आप हमारे साथ रह सकते हैं आप हमारे साथ आप लेक्राप्ण मेजर विंसन के शादी के समारों के दोरान सेंट पीटर्स चर्च में आतंकवादी हमले में मिर्तकों की कुल संख्या 46 पहुँच चुकी है लशकरे महमद नाम के आतंकवादी समू ने चेतावनी जारी की है कि इस तरह का एक और हमला हो सकता है कश्मीर के सभी हिस्सों में कर्फ्यू लगा दिया गया है और शहर के सभी मार्गों पर नाकाबंदी कर दी गई है सुरक्षा टीमों को आदेश दिया गया है कि अगर शहर में कोई भी संदिक द्वेक्ती दिखे तो उसी रासत में लेकर पूछ ताच की जाए कर दो कर दो कर दो जाए ओ बर्कुर्दार यह मिल्टी लोगों का एरिया है गोली मार देंगे तरुब अच्छा के वाथ जूंआ सुप्तित्युर्चा के अच्छा के अच्छा मैं दूदे खंदड़ जानेंगे मैं मिच रखो रखाओ क्या उसने कुछ बताया वो साउथ से है सर दो गंटे इंटरोगेट करने के बाद इतना ही जान पाए उसके बारे में इंक्वारी कर रहा है सर आदे गंटे में रिपोर्ट मिल जाएगी सर आर्मी रिस्ट्रिक्टेड एरिया में तुम क्यों बुसे और ये मैप तुम्हारे पास कैसे है और तुमने सारी आर्मी लोकेशन्स को क्यों माग किया है तुम्हारा नेक्स टागेट क्या है सर ये मेरा भांज है सर मैं इसे को लेन यहाँ पर आया हूँ तुम्हारे भांजे का इस माप से क्या संबंध है वो यहीं पर मिलिटरी में है सर नाम कार्दिक कार्दिक शिवराम कौन सी यूनिट पता नहीं सर कौन सा रेजिमिट पता नहीं रैंक क्या है अगर मुझे बता कर आया होता तो मुझे पता होता ना सर अज तीन साल हो गए है उसकी शकल को देखे हो है गॉट इट तो तो मिलिटरी एरिया के सारे लोकेशन्स मांग करके यहां आया हो और हर जगा उसे ढून रहा हो हाँ सर पेवकूप समझते हो क्या सर सर ये बहुत डरे हुए है सर इसकी आँखों में डर देख रहा है तुम्हें कौन है इसका भाज़ा वो बिना किसी को बताया आर्मी में क्यों आया और ये तीन साल बाद उसे क्यों ढून रहा है मुझे ये सारी डीडेल्स चाहिए Mr. Karthik, we are impressed with your academics You are selected for this job Yes Thank you so much, but I'm sorry For what? मुझे इस जॉब की ज़रुरत नहीं है मैं इस ओफ़र को reject कर रहा जॉब में इंट्रेस्ट नहीं है, तो इंटर्व्यू क्यों दिये? मेरे मामा ने मेरी पढ़ाई के लिए बहुत महनत की मैं बस चेक करना चाहता था, वो सफल हुए या नहीं मैं चलता हूँ Thank you, see you लंडन में पोस्टिंग है, handsome पे अपने मामा के लिए तुम क्या छोड़ कर जा रहे हो, तुम्हें पता है? वो फ्यूचर ही क्या जिसमें मेरे मामा ना हो, सर बाई क्या जिसमें पता है अरे आओ ना मामा, अरे इनकी भी आपकी उतारो ना मचली का सालन कैसा बना है? बहुत टेस्टी है, लक्षमी लक्षमी, विजय नगर के शिरी रागविया को जानते हैं न, वो चन्नेई में एक फैक्टरी लगा रहे हैं, उन्होंने मुझे बताया कि वहां मैनेजर की पोस्ट खाली है हमारे गाव में वो राजो है न, उसको वो नौकरी दिलवा दीजिए, ढिगरी होने के बावजूद भी, वो ऐसे ही बेकार गुमते रहता है पहले बगल वाले के बारे में सुचो, जो बेकार बैठा हुआ है, उसके बाद संसार की बात करना हम, उसके पास न तो नौकरी है, ना ही मिलने के उमीद, अगर मेरे प्लानेट्स मेरा साथ नहीं दे रहे हैं, तो मैं क्या करूँ लक्षमी, अब मेरे नसीब में ही नहीं है कि मुझे नौकरी मिलेगी, तो मेरी क्या गलती है हाँ इतना सब कुछ है ना मुझे कुछ करने की क्या जरू होता है इसी लिए मैं सिर्फ रिलाक्स और चिल करता हूँ सही का ना ना जी पहले इससे कह दो कि ये मुझे ना ना कहकर मत बुलाए मेरे बेटे की जिद की वज़े से मैंने एक अनाज को अश्रे लिया इसके अलावा इसका और मेरा कोई रिष्टा नहीं है इससे काओ कि मैं इसे एक महीने का समय दे रहा हूँ इसे कोई नोकरी ढूंड कर इस घर को छोड़ कर जा रहा होगा ऐसा नहीं हुआ तो मैं इसे इस घर से निकाल दूँगा अरे-अरे-अरे इस तरह हाथ क्यू दो रहे हो उनकी बात का इतना बुरा लगया तुम्हें मैं सिर्फ पानी पी रहा हूँ हाथ बात नहीं दो रहा हूँ पिताजी को एक लाज शांस दे दो वो थोड़े ठंडे हो जाएंगे एक लास काफी नहीं होगा मामा मटका दो मट इस तरह ताने मानने की कोई जरूरत नहीं है जानता इसके सारे दोस्तों की शादी हो चुकी है यहां तक कि उनके बच्चे भी जवान हो चुके हैं लेकिन यह है कि शादी के बारे में सोचता ही नहीं है मामा जी ने कभी शादी के लिए मना ही नहीं किया वो तो आप लोग मामा जी के लवल की लड़की नहीं डूंड पाएं तो वो क्या करेしょう हां तुम्हारे मामा जी तुमसे यही कहते रहते हैं तुम्हें पता है हम उनके लिए कितने रिश्टे लेकर आये थे इदर देख इदर देख अपने मामा को देख दादी मा बच्चे के साथ खेलना बंद करो और बताओ कि मेरी पोती पसंद आई या नहीं क्या आपको पिछवाड़ा धोना आता है इस बच्चे का मेरी पोती यह सारे काम क्यों करेंगी बाला तो हम खुद ही धोलेंगे चलते हैं चलो माम आप मुझे बहुत पसंद है जी हमारे विचार भी कितने मील कहते हैं मुझे रिष्टा पसंद है मैं जाकर अपने पापा को बता देती हूं ठीक है अरे को देख लिगा तो अच्छा नहीं लगे करना ना पैंट उतर देता हूं पैंट देखिये रहा अपने पैंट कैसे गिली किये इसने एक लग की साड़ी से तुम इसका मूह केसे पहुच सकते हो तुम्हारी साड़ी इससे ज्यादा कीमती है मां इसके मूह पे एक लाग आपको शादी के लिए लड़की मिल सकती है लेकिन आपके भांजे के लिए मां नहीं आपके लिए मां नहीं वो ऐसी पत्नी नहीं चाहता था जो तुम्हारी मा ना बन सके इससे लिए उसने अपने मिलिट्र के नौकरी छोड़ दी तुम्हारी देख भाल करने के लिए जैसे तुम उसकी दुनिया हो आज के बाद आपके शादी की जिम्मेदारी मेरी है मामा जी मामा जी को पता नहीं चलना चाहिए कि हम उनके लिए लड़की देखने राज मुंद्री जा रहे हैं अबे ठीक है यार मुझे तीन महीने के अंदर मामा जी को दूले के रूप में देखना है तीन मैंने इंतिजार क्यों करना है दर जी को बोलते शाम तर कपड़े मिल जाएंगे अपने गंदे जोग अपने पास रख मैरेज ब्यूरो उसको इंफॉर्म कर दिया ना हाँ मैंने सारे ब्रोकर्स को इंफॉर्म कर दिया है सभी हमारा वेट कर रहे है फिर ये के लिए डॉक्यमेंटरी फिल्म बनाने के लिए आ रही है एक बात बता अपने बॉइफ्रेंड के गाउमे क्यों आए शुट आप बॉइफ्रेंड नहीं एक्स बॉइफ्रेंड और मैं कहीं भी आजा सकती है अरे बजा रहे मैडम जी आगई मैडम जी आगई लाज इदी इसे दिए समाए मतलब कि तुम दोनों कॉले से गुसरे को जाने की ज़रूरत है क्या आप फिर से कभी ऐसा करोगे बोलो अब इस तरह से कभी भीक मत मांगना कल से मैं तुम्हें स्कूल यूनिफॉर्म में देखना चाहती हूं समझे अरे नहीं स्कूल में टीचर मुझे मारती है यह तो मामा जी के लिए बिल्कुल पॉफेक्ट है हाँ सब्सक्राइब कि शादी हो चुकिया आम तौर पर पहली मुलाकात में लोग नें पूछते हैं और तुम उससे पूछ रहे हो कि मैं मेरिद हुया नहीं ठीक है आपका नाम क्या है वेनला घी आपकी शादी हो गई है कौन हो लेडिज अ को यसे पूछता है ठीक है आप से पुछता हूं इनकी शादी हो गई परस्नल डिटल से क्या लेने देना अरे हाप कौन है मैं इसका फादार वह सुपर्ब आपका कोई दामाद है नहीं मैं मैं नहीं सो ना वाट हम अरे मुझे अपना सामां दीजिये आपकी सारी सिम्धार हो अरे होए हम विदाव प्रिजिन इसकी गाड़ी में क्यों बैठे है हम खुद कहां बैठे है बेटी इसने अंदर व्यकेल दिया वैसे मैडम की लैंग्वेज तोड़ी अजीब सी क्यों है इंग्लिश फिन की सस्ती हिंडी डबिंग की तरह मैं नॉर्थ इंडिया नुमन की मां इस सबकी जरुवत नहीं है उससे क्या टूंस एंड मोर अरे एक बार फोटो देखतो लें फिर सेलेक्ट करना ना अल्रेडी सेलेक्ट कर लिया है अब बस सेटिंग करनी बागी है सब्सक्राइब करनेक्शन सेट होना चाहिए पिक्चर में कोई डिस्टर्बंस नहीं चाहिए दूद वाले को बोल दो कल से दूद डालना शुरू करे सुबह पांच बजे पीपर आना चाहिए उसमें सारे न्यूस होने चाहिए अगर हमें अंदर जाना है तो तुम लोग कियाँ से जाओ एक्सक्यूज में टीचर गालों में पावडर लगाकर शिल्की साड़ी पहन का बालों में चमेनी का फुल लगा कर मेरे दोस्त तोई अच्छा होगा यही कह रहा था यह अब आपम चलते हैं कुछ आए पूल पकड़ कि आएगा आब अभी-भी मंदिर अआ इसका मतलब यह नहीं कि वो अंदर से सावित रही हो सबसे पहले इनका क्यारेक्टर मामा जी के साथ सेट होता है याने यह चेक करना होता है मुझे एक सोती सेकर दमीन मिली है मैंने वह आपके नाम ट्रांसफर कर दिया है जी जाजी यह सब अच्छा है लेकिन यह क्या है कागज पर यह खोन के थब दे कोई भी सोच सकता है कि मैंने उन्से जबरदस्ती फीना है एलेक्शन भी आ रहे हैं वैसे बाबो तुम्हारी बी उनको खड़े होकर पाट पढ़ाने की आदत है बोलिए तीन सो बच्चों की जिन्दगी का सवाल है वह वहीं होस्टल में रहते हैं और स्कूल जाते हैं सर यदि आप वहां बियर फैक्ट्री लगाएंगे तो बच्चों की पढ़ाई का क्या होगा आप इस पर पुनर आप अपनी नौकरी को लेकर चिंतित हैं अरे मास्टर को बियर फैक्ट्री में बोतले गिनने का काम दे दो हिंदी पढ़ाते हैं लेकिन में अच्छे हैं इसे में पंपर आउफर कहा जाता है कितने अच्छे से सब्सेटर कर दिया अरे क्या कर रहे हो भाई थोड़ी देर में कब टूटने वाले हैं सर जी कब क्यों टूटेंगे यह क्या बाद दो बिड़नों से पड़ा चल जाएगा पागल है कह रहा है कब टूटने वाले यह मिलिटरी नाइडू यहां क्यों आए है बास्टर जी की मदद करने के लिए अगे सर बियर की बॉटल की कसम चाहे कुछ भी हो जाए मैं आपनी फैक्ट्री वहीं पर बनाऊंगा जी जा जी फिर से बूँगा यह बहरा है क्या इतनी बार बताए यह बियर फैक्ट्री ब बनेगी तुछे जो करनाए कर मामा जी ने दोहराने के लिए इसलिए कहा था ताकि जो गलत कहा है उसे सुधारने का वक्त मिल जाए बात दुबारा रिपीट होई तो इनका हाथ भी होगा देख क्या रहे हो तुम लोग मिलिटरी नाइडू जी जब मास्टर जी ने अपनी समस्या बताई तो मैंने का मैं ऐसे हल करूंगा वो हिंदी मास्टर है और मैंने उन्हें अंग्रेजी में बताया शायद इसलिए कन्फ्यूज हो गए इसे मिस कम्म्यूकेशन कहते हैं अंग्लिश में स्कूल वही रहेगा ये मेरा वादा है अगर बच्चों के भविश्य के साथ खेलोगे तो तुम्हारा भविश्य खतम ये मेरा वादा है आपने उन्हें छोड़ क्यों दिया हेलो हमने उन्हें नहीं उन्होंने हमें छोड़ दिया उसके खिलाफ जाना मतलब पूरे 14 गाओं के खिलाफ जाना किसे इलेक्शन के बाद देखेंगे सवाल तो रेड़ी हैं लेकिन उसका टेस्ट कल करेंगे तुझे लुंगी में जॉगिंग करते देखकर बुरा लुंगी के बिना और बुरा लगोंगा भाई यह एसे लोटे में पानी लेकर भागते हुए कहां जा रहा है इस सब की वज़े इसका बाप है क्यों सही कहां बिल्कुल बिल्कुल यह सरकार की योजना है इसका नाम है वाटरिंग प्लांट्स एमेले पशुपती जी की महत्व अरिका जाकर देख भी आप लोगों यह भी पताना पड़ेगा लोटा पाटी के लिडर जी यह लोटा लेकर कहां जा रहे है और इसके पिछे कौन है बताएंगे और कौन हो सकता है हमारे मेले पशुपती जी अगर ऐसी स्कीम साइलाइट हो तो मेरे ड्यादी लाइम लाइ ना में हाथ में लोटा पगड़ा लुटा लुटा अगर खेट में खाट डालो क्या बात है कितना अच्छा लग रहा है इंटेंसिदी इमोर्शन दिखाएं और साथ इमोर्शन दिखाएं रुकिये बैया लोग ने पार्टी अरे रुको अरे दूर हटोगी तब हम अपना क मुझे देखना है और पूरी दुनिया को भी वीडियो दिखाना है अब हम ऐसा करेंगे जैसा कि आपने बताया थे इन सब के बीचे मेले का हाथ है फिर सीम फिलिंग के साथ वापस से पूरा बता मैं लो एंगल से शूट करती हूं शुरू हो जा बता इसमें तकलीफ तो न क्यों कि मैं नहीं चाहता हूं कि आप उसको देखो अरे उनको लड़कियों कि उपर कपड़े बसंद रहें रात में बिस्तर पर दो लड़किया चाहिए वेंकर जी के बारे में इतना जूट को बोल रहा है मोट्टू अगर कोई लड़की पसंद आ गई तो चाहे वो कुवारी और शाविशुदा बिस्तर पर ले जाता है ओ मुझा कुछ से नाए दे रहा है और यूजे तो मैं तुम पशुपती की मेटियो मैं तो तुमें तब से जानता हूं जब तुम बच्चों के कपड़े पहनती थी मैडम तो बड़ी हो गया लेकिन लगता है उनकी निकर का साइज वही है यहां पर तो विंकर जी है और बाप जी कैसा चल रहा है बिजनेस आपके आशिरवात से अच्छा है मैंने आपके लिए लक्ष्मी भीजवाई थी कैसी है वो अगी लक्ष्मी कौन है लड़कियों का दलाल है लक्ष्मी बहुत अच्छी है बहुत जल्सुदी हो गई अब क्या मतलब है वैसे तो सब कुछ ठीक है लेकिन चुने ही नहीं देती है और हमने बहुत कोशिश की मैंने नौक्रों ने और दो लोगों ने पिछवाणा चुने की लेकिन हाथ नहीं है देखना यह कैसे खुलम-खुला बात कर रहा है एक और है जो गुजरात में रहती है ल चलो बाई एक और मिलके हमें मेडाम आप तो आपने देख लीन के बारे में बात कर रहा है क्या स्टेरिंग काम नहीं कर रहा है तुम जानते नहीं हो के मिलते है क्यों बहुत जॉगिंग के लिए गया था मुझे लगता है कार्तिक की तरह ना पूरा गाउं खिसका हुआ है रुकिये आप कहां तक पढ़ी है मैंने इस साल एंजिनिरिंग पूरी किया कार्तिक भी यही पढ़ा है कॉलेज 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 भी होई है आपको हमारी डिडल्स क्यों चाहिए हो तो मुझे बस आपसे यह जानना था कि वह तो ने कार्तिक से ब्रेक अप करके बहुत जिए ने जिए छेलड़ चंकरे और अपके अटेंगे जानना था प्काण चंकरेंस कि अब तो तो मारी गर्ल्फ्रेंड हारीका की बात कर रहा हो तुम नहीं तो पते आदा दोफेक पीने के बाद भूल गया शराब के नशे में आपको क्या क्या बता दिया होगा मैं जा रहा हूं मामा जी मैं अपको थो को नशे में अपको और आपको लुटिन को उन्हें में अरे मैं अब करें हैं पता नहीं मैंने नशे में आपने क्या शुन लिआ मैं Concept वो तीन साल जो मैंने उसके साथ बिताय थे वो हर पल बहुत कमाल का था मामा जी जब मैं इसे फिर से सुन रहा हूं तो तुम्हारी लव स्टोरी जादू ही लग रही है तो अब मुझे अपने ब्रेक आप के बारे में बताओ मामा जी जब यहां आत रखना सिर में दर्द हो रहा है आपको मेरी कसम दोबारे इस बार में बात नहीं करोगे अरे कार्ति हलो यह सर ठीक है सर हमारे लोगों ने पुलिस टेशन में संपर्क किया है इनका बयान हमारी रिपोर्ट से टैली कर रहा है सर यह सच है इनका भांजा तीन साल से लापता है सर अब तक इन्हों ने हमें जो बताया है वो सही होना चाहिए इसका एक भांजा है और वो लापता है सिर्फ यही कन्फार्म हुआ है लेकिन इसका भांजा आर्मी में है और यह उसके लिए आया है यह अभी तक साबित नहीं हुआ है इसका फैसला कल कंटोर्मेंट में होगा सर लगता है आप अपने भांजे के लिए परिशान है वो अगर आपको अभी मिल जाए तो क्या करेंगे अगर वो मिलेगा तो एक थपड लगा दूंगा मुझे पताया बिना चला गया गलत है बिल्कुल है और मैं उसे मार नहीं सकता है सिर्फ डाटूंगा उसे जब मैं उ तो मैं उसे गले लगाकर प्यार करूंगा सर ये सई है sorry हमने पूरी आर्मी मेंический की है लेकिन ऐसा कोई आदमी आर्मी में नहीं उसने ऐसा कहने के लिए बोला ना सर कॉन मेरे घांजे ने आपको ऐसा कहने को बोला ना what nonsense the major शका जमाग तो ठीक है इसके ड्रामा पर मुझे पहले से शक्ता सर, साबित करने के लिए सही हाल आया हूँ, मैं इसे देख लेता हूँ सर, सॉरी सर मेरे बाढ़ चुन लिजे तर रमाराव सब्सक्राइब अस्वार है आट नेयुआ पर ध्लीज अब्सक्राइब यह बप्टाइ। सब अज़ा सब अज़ा सब अज़ा सब अज़ा यह उज़ा मामा उसको लेने आया था सर इस पर यूर इंस्ट्रक्शन मैंने उसे कुछ नहीं बताया सर मेंटें देट यस सर कैप्टन कार्थिक शिवराम वेर योधा देखो वेंकट तुम सिच्वेशन को समझने की कोशिश करो मेरी बात सुनों और मुझे सच बताओ मैं सच कह रहाँ सर अगर तुम सच बोल रहे हो और अगर तुम्हारा भांजा तुमसे प्यार करता है तो वो तुमसे मिलने क्यों नहीं आता क्यों कर रहा है वो ऐसा अगर आप यह जानना चाहते हैं नगता है मैडम जी कल के सदमे से बाहर नहीं आ पाई है इन से ना हो पाएगा चुपकत मेरा और्डिशन में सेलेक्शन हुआ था तू मेरा इंसल्ट कर रहा है वाई के करेक्टर के लिए चुप मैं यह रोल नहीं करूंगी मैं तो एक हीरो इन मटेरियल हो मिल говорить करेद तो कमाल का है यह अम हमलोगों नहीं किया वेंगाड़ी नहीं किया है अरे बापर आपको आगा चिंगडी मामा नाइडू जी आपको इनसे क्या काम अगर उन्हें दुबारा मिलाना है तो उनके ब्रेक अप कारण जाना हो है कार्तिक ने तो कसम दिये उसे पूछ नहीं सकता तो चलो इस लड़की से ही पता कर लेते हैं आजो ठीक है और मेडम यहां का इंतजाम कैसा लगा सब को हमारी तर हां आपको हम में इतना इंट्रेस्ट क्यों है वो भी बता देता हूं पर उसके लिए तुम्हें मेरे साथ सिर्फ दस मिनिट उन जाडियों में चलना होगा मुझे लगता है यह पूरा पागल है वहां हमारी एक शेड है और उसमें एसी भी है पांच मिनिट में कूल दस मिन में मैं इसी बाते सब के सामने नहीं कहते इसके लिए प्राइवेट जगा होनी चाहिए सिर्फ दस मिनिट हम बस यूग और यह आदमी तो काम वासना से भरा हुआ है तुम बच्ची हो तुम नहीं समझोगी यह हम बड़ों की बाते हैं रुको बस पांच मिनिट की तो बात है मैं यहीं इंतिजार करता हूँ यहीं वह शेड़ा है पांच मिनिट आजाओ अरे यह तो पर्सनल मामला है पबलिक में डिसकस नहीं कर सकते ना यह समझ क्यों नहीं रही आपकी नए इंग लिष्टी चाहूँ और आप सबकी फ्रेंड भी आज हमारा क्लास में फर्स डे है इसलिए सबसे पहले हम एक दूसरे को इंट्रोड्यूस करेंगे तो पहले आप अपने बार में बताईए टीचर शुर तो पूछी आपका बॉइफ्रेंड है ना टीचर टीचर से ऐसा क्वेश्चिन कर सकते हैं टीचर अब बहुत कूपसूरत है आपको पता है यह लड़का तो अपने से इंप्रोवेज कर रहा है बाई बस ऐसे ही कह दिया तो फिर आपने अब तक शादी क्यों नहीं की तुम जैसे दूर-दूर के गाउं में रहने वाले छूटे-छूटे बच्चे को बहुत टीचर एक सहयोगत परियवार के बारे में आपका क्या ओपिनियन है टीचर गुट क्विश्चन अगर हम एक साथ नहीं रहेंगे तो एक फैमिली कैसे बन सकती है ब्लड रुलेशन होने के बावजूद अगर हम एक साथ नहीं रह सकते तो हम अच्छे इंसान कैसे मेरा चॉकलेट था है इसे चॉकलेट देना लेकर इसमें सवाल पूछा है नहीं मैं अभी एक क्वेश्चन पूछता हूँ टीचर यह लोग कौन है जो क्लास्ट्रूम में कच्छे किदर है रेंग रहे हैं एक ही इनसान है मिल्ट्री नैडू जी क्या है रहे कोई लेडी साब से मिलने आई है लेडीज माई नेम इस वैनेला ओ मैं स्कॉल की नई टीचर हूँ अरे यह तो टीचर जी है नारियल बाने लेकर तो पैन लगा तो अरे फैन उस जगह पर क्यों रखा नाइडू जी आंख में थोड़ा उफफ करेंगे उसकी आंख में उफफफ ऐसा बोल रही है उफफ उफ उफ जाए नाइडू जी थोड़ा करीब जाके उफफ कीजिए ना नाइडू जी कुकर जैसी सीटी क्यों बजा रहे हैं उसल मत मारिये फूक मारिये और कहरी सांस लीजिए और एक तब से छोड़िये और मेरी आंख में कच्रा गया है मूँपर नहीं मिस्टर नाइडू जली करिये वैसे आप यहां पर क्यों आई है एक लड़का है जो मुझे बहुत परिशान करता है परिशान करता है तो दो दिन के लिए क्लास के बार खड़ा कर दो ठीक हो जाएगा लड़का मतलब थोड़ा सब्सकर लिए अभड़का है इचा करकर के मुझे हरेस कर रहा है नाइडू झी को इंगलिश नहीं आती हराय हुझ मुझे ही संभालना पड़ेगा और यह क्या कर रही है वह जो कह रही है उसका मतलब है परेशान जिसका मतलब है टेंचन होना अच्छा है कोई अड्रेस पता नहीं है इस बात के बारे में आपको खुच आके देखना होगा टीचर जी को पता नहीं तो कोई बात नहीं है अच्छा आप एक काम करो अगर उसने फिर से परिशान किया तो आप मुझे फोन करो मैं देख लूंगा हमारा तो पूरा प्लान ही फियल हो गया प्लान एक काम नहीं किया तो अंग्रेजी में पच्छे सौ रक्षर है प्लान भी येस वो चाहे जितने प्लान बना ले कार्तिक को इस बार लंडन जाना ही पड़ेगा अगर हम कोट जाएंगे तो वहां कोई आर्गुमेंट नहीं ह होगा यदि हम लीगली बात करेंगे तो कार्तिक के कस्टड़ी उसके दादा दादी को दी जाएगी हाला कि वह इसलिए शान्त है क्योंकि वेंकट ने उनसे अनुरोद किया था इस बार ऐसा नहीं होगा कार्तिक मस्ट गो ससर मुझे एक च्छोटा सा डाउट है अगर मैं किसी को रोड के बीचो बीच माल डालू तो सेक्षन कौन सा होगा सजा कै होगी लायर वो क्यों तुम्हें क्या लगता है तुम हमारी जॉइन फैमिली को तोड़ने की कोशिश करोगे तो हम तुम्हें छोड़ देंगे जरूरत नहीं है नहीं बैसे इसकी शकल है कि इस पे असी फैंक बीदो तो कोई फिरकने नहीं तो हमें क्या लगता है कोई जरूरत नहीं आपको मौका नहीं मिलेगा अब क्या हुआ लंडन एरपोर्ट पर तेरे रिष्ट अटेक हुआ है और फ्लाइट कैंसल यह अचानक कैसे चाहे दी पाउली हो या दशेरा पंचांग में पता चलता है तेरे रिष्ट अटेक कभी भी कहीं भी हो जाता है मैं चलता हूँ मैं खाने के लिए गंणा लेने किया था सार इसलिए लेट हो गया सब्सक्राइब यह प्रियास भी विफल हो गया अब हम क्या करेंगे कोई बात नहीं है किसी भी तरह से कार्तिक को इस घर से दूर भेजना ही पड़ेगा जितनी जल्दी हो सके इन दोनों को अलग करना होगा इतने बड़े आदमी आपसे कुछ मांग रहे हैं इनके बारे में कुछ सोचिए देस मिनिट में हो जाएगा ज्यादा नहीं यह वादे क्यों कर रहा है हमसे इसे क्या चाहिए देखिए आप यह से जाहिए वना मैं पापा से शिकार्त कर दोंगी अगर हमारी सेटिंग होग इस तरह अपनी बेटी को खुष नहीं देखना चाहिएगा इसे पकड़ो लेटर है पूरी राज जाक के लिखाया मैं सब फेस तुफेस करता हूं इस तरह लेटर लिखने के मुझे आदत नहीं है अगर इसे पढ़ोगी तो मेरे दर्थ को मेरे आत्मा को तड़प को समझो इसा मचली है यहीं नदी मा पकड़ी थी आपके लिए फ्रेश लेकर आगया एक बर खाओगी तो बारबर हमें याद करोगी तो अपना मुझ बंद रखेगा स्पेशली आपके लिए लेकर रहा हूं मैंड़ अगर मिस्टर नाइटो को यहां बुला लों तो इनका केम फेन है ठीक है पापा उनको बातों में उल्चाइए और सारी की सारी डिटेल्स ले लिए टीचर जी ने मुझसे कहा कि दो फूल आए हैं और उनको मिलने घर पे जाना है क्या कहना चाहती है अरे बाप रे फूल का मतलब तो फूल होता है उसने आपको फूल लेकर घर आने कहा इ पर आएंगे अगर मेरा कैस सही है तो टीचर में मामा जी को फोन कर दिया होगा सबने दिख वह रहे है हसना बहुत हो गया तुम्हारा नाम क्या है इसके बारे में कुछ सोचा नहीं है अरे ये क्या बात हुई मेरे चोतिश ने ऐसा नाम रखने के लिए कहा जिसका पहला औ अज तक ऐसा नाम डूढने के चकर में नाम नहीं रखा है अरे विबच्च्चा ताप में भूल गया तो पर बड़े होने के बात पूछ ले तब तक वह गुजर चुक हम फिर दोने एक दूसरे को क्या कर बुलाते हो मैं उसे यार बुलाता हूं यह आपने मुछे बुलाय अरे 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 आरे आपने मुझे बुलाया लगता है पूरी तयारी करके आया मुझे इनके चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए है वैसे मैं एक नया फोन खरीदा है तुमारे फोटो लेते हैं तो तुमारे फोटो कैसे आएगी चलो आपाँ जाओ आपके घर के पास ही हूँ बस आई रहा हूं मीन डूर से नहीं बैक डूर से आए बीचे का दर्वाजा यह क्या है कहीं राजू की बास सच तो नहीं है मास्तर जी टीचर तो बहुत ही होशियार है ना सही का बेटा अगर तुम मेरी बेटी की फोटो देखोगे तो बहुत जल्दी तुम्हें उसकी होशियारी का पता चल जाएगा अब बेट्रूम में जल्दी करिये ना देखिये मैं यह सब नहीं कर सकता प्रिंसिपल ने अश्य क्यों गाए पर उन्हों ने असा क्यों गाए अब यह मेरे पिताजी है अभी का जलूरी है बेटा बेली बेटी को चिंड़ने वाले को वेने रूम में बंद करके रखा यह जो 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 अर जो अरे बगवाने है यह तुम क्या कर रही है यह तुम क्या कर रही हो तुम बेटके नींचे च्टू पहो है अब वाहा बार हु नहीं गलत है श्री जुआ जाये ना नहीं नीची नीची को होगे वो आपने किसी और को फोन किया था पापा लगता है वो रासकल्स भाग गए जल्दी कीजिए पापा पापा अरे रे रे कहां चले गए वह दर्वाजे को बंद करना भूल गया था बेटी लगता हो लड़का यहीं से भागे बतमाश कुंडी मैं अगर वो लोग फिर से आए तो मुझे फोन कर दीजिए मैं उन्हें अच्छा सबग सिखाऊंगा लगता है आपने हिल्सा मचली के करीब नहीं मेरे मों में पाने हारा है वैसे भी यह लंच टाइम है अब खाना खाकर जाए ना नहीं खाना वाना रहने नहीं आप इतनी अप टेस्ट कैसा लगा अच्छा लगा मेरी मां से बहतर बनाए यह वेटे मचली की काटे से बच कर आराम से खाऊंगा मेरा नाम वेंकट नाइडू है मचली के काटे से मुझे मचली काता है मचली का इसे बीना चबाए घर लीजिगा काटा धार होजाएगा काश यह काटा 20 साल पहले ही अटक क्या होता सर्वे रिपोर्ट आ गई है जिजा जी जब तक कोई चमतकार नहीं होता हम यह एलेक्शन नहीं जित सकते अगर हम लोगों को इलेक्शन से पहले 5000 दे दें तो वो में 5000 साल देंगे इसे ही डेमोक्रिसी कहा जाता है इंगलिश में बस 1000 रुपे ज़ादा देने पड़ेंगे हमारा काम हो जाएगा अरे नहीं नहीं अब यह काम नहीं करने वाला हमारे खिलाफ लोगों के पास बहुत कारण है हां अगर आप मिलेटरी नाइडू का अगर वो हमारे सपोर्ट में पॉजिटिव स्टेटमेंट दे दे तो हम जीत जाएंगे अगर उससे हमारी ताकत बनाना है तो हमें पहले उसकी वीकनेस पर फोकस करना होगा हलो मुझे मिलेटरी नाइडू से मिलना है वहाँ पर अंदर होंगे मिलेटरी नाइडू सही है भाएंकर नाइडू को सबक सिखाने के लिए हलो सर मेरा नाम कैंडी है और इसका नाम हारीका हम आपसे एक मदब मांगने आए हैं सर एक टाकत पर गुंडे आदमी ने हम दोनों को परिशान करके रखाए सर आप उस आदमी को पीट-पीट के मसल अरे बाबा बाबा अच्छा है आखिर तुम आई गई है विलेटरी नाइडू मैं हूं तो फिर वाइंकर नाइडू वो भी मैं हूं इस बलतकारी आदमी को कोई कैसे इजदार आदमी कह सकता है उनकी तो मैं है राजो है यह लड़किया तो आ ही गई जी मालिक थंडा मंगवाओ सब को यहां से भगाओ है सब लोग जाओ यहां से कोई दिखना नहीं चाहिए हाँ चलो अब बोलो तुम्हारे और मेरे भांजे कार्टिक के बीच में क्या पंगा हुआ है कार्टिक इनका भांजे मैं स उसकी ज़रत नहीं है इसलिए आप जानना चाहते हैं कि हम दोन अलग क्यों है सही का न तुमने अपनी जॉब क्यों जोड़ती कार्टे उन इंटव्यू लेने वालों से तो तो तुम ज्यादा शौक लग रहे हैं यह जानकर कौन शौक नहीं होगा कार्टे मैंने लांदन युनिवर्सिटी में अप्लाय किया है क्योंकि मुझे लगा कि इंटर्व्यू क्लियो करने के बार तुम वहां जाओगे मैंने सूचा था कि हम लोग वहीं सेटिल हो जाएंगे और उसकी बाद एक अच्छी जिन्दगी बिताएंगे अगर तुम्हें मुझ से यही एक्सप बता देना मेरे मामा ने मुझे पाल पोस्कर बढ़ा किया और उनके लिए मैंने नौकरी ठुकरा दी अब तुम सोच लो तुम्हें क्या करना है क्योंकि मैंने अपने फैसला कर लिया है तो उसे भी छोड़ दोगे जिस लड़की को तुम प्यार करते हो यह मेरा आखरी सव मेरे यहां आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ कार्थिक है मुझे लगा कि मैं अपने प्यार को फिर से जिंदा कर सकती हूं लेकिन उसे सिर्फ हमारी लड़ाई याद है अलग होने की पहले की मुझे नहीं लगता कि वो मुझे बिल्कुल भी मिस करता है लगता है वो मेरे बिन तुम्हें में चाहिए यो तुम्हारी मामा अगर मामा के सामने जिंदगी को भी चुनना पड़े तो मैं मामा को ही चुनूंगा लंडन में पोस्टिंग है एंसन पे आपने मामा के लिए तुम क्या छोड़ कर जा रहे हो तुम्हें पता है वो फ्यूचर है किस काम का, जिसमें मेरे मामा मेरे साथ ना हो कार्थिक को लंडन ले जाने के लिए उसके दादा-दादी यहां आए है ये तो मुझे ले जाने की ठान कराए है, प्लान क्या है मामा? जाओ अपना बैक पैक करो क्या बात है मामा, ठीक है मैं बैक्स लेकर आता हूँ, प्लान बताईए कोई प्लान नहीं है, तु चला जा मामा जी? अच्छे तरह से परवरिश की हमारी जिम्मेदारी खतम, बहतर यही होगा तुम इनके साथ लंडन चले जाओ हेई, इसका सारा सामान गाड़ी में रख दो मैं कहीं नहीं जाओंगा मामा जी, यहीं रहूंगा जब वो नहीं चाना चाता तो आप उसे मजबूर क्यों कर रहे हैं? गणनी साब, आप इसे अपने साथ ले जाएए हारिका से मिलने गए थे ना मामा जी? हाँ मैं उससे मिला था उससे मिलने के बाद मुझे लगा कि वो बिल्कुल सही है तु सिर्फ मेरे लिए उस लड़की को छोड़ रहे? तुम इसा कर कैसे सकते हो, यह गलत है वो स्वार्थी है मामा जी प्यार का मतलब भी स्वार्थ होता है मैंने तुम्हें 23 साल तक यहाँ पर अपनी चाती से लगा कर रखा इसमें मेरा स्वार्थ था तुम्हें लंडन नौकरे पे भेजने के खिलाफ था क्योंकि तुम दूर चले जाते यह भी स्वार्थ था और लंडन कितला दूर है यहां से वहां जाने में कैलेंडर की तारीख भी नहीं बदलती तारीख 24 घंटों में बदल सकती है लेकिन मेरा दिल नहीं बदलेगा चाहे आप उसे बदलने के कितने भी कोशिश क्यों न करें कोई भी मुझे आपसे दूर नहीं लेकर जा सकता आप भी नहीं मामा जी मैं तुमसे आखरी बार कह रहा हूँ तुम लंडन चले जाओ मेरे कसम मामा जी अरे रहने दीजे वेंकटा राथम जी उसे मजबूर मत करिए जब आपने कहा कि मेरे पोते ने बुलाया है तो हम लोग यहां खुशी-खुशी आ गए यहां आने के बाद पता चला कि सच्चा प्यार क्या होता है हमें देखना चाहिए कि वो उनके लिए क्या त्याग कर रहा है वो उस लड़की को छोड़ने के लिए तयार है जिसे वो प्यार करता था जो आपने प्यार दिया है वो महान है मैं आपसे बिंती करता हूँ कि मेरे पोते को यहीं रहने दीजे आप इस तरह हाथ मन चोड़े जाने से पहले करतिक की सारी यादें वापस लोड़ाना चाहती थे करतिक का करियर और उसके साथ मेरा फीचर अपनी लाइफ में इन चीज़ों के अलावा मैंने कुछ और सोचा ही नहीं फ्रांकली मैंने उसके एमोशन्स के बारे में कभी नहीं सोचा सच करूं तो कि तुमसे दुबारों कभी नहीं मिल पाऊंगे हम सॉरी करते हुआ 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 है क्या मुझे शादी के लिए मनाने के लिए फोन किया है मैंने आपको ये बताने के लिए फोन किया है क इस शादी के लिए बिलकुल राजि मत होना अगर आप नहीं मानोगे तो मेरा बेटा किसी तरह अपनी भानजी की शादी आपकी बेटी से करवा देगा इसलिए जितनी जल्दी हो सके उसे यहां से बहुत दूर भेज़ दो क्या तुम लोगों ने यह नहीं कहा था कि हमें इलेक्शन जीतने के लिए किसी चमतकार की ज़रूरत है वो हो गया मिलिटरी नाइडों मुझसे मिलने आ रहे हैं इसी को मिरेकल कहते हैं इंगलिश में मैं आपके घरा कर एक सरूरी बात करना चाहता था मुझे पता है आपका भांजा और मेरी बेटी एक दूसरे से प्यार करते हैं वहाँ देखो अब हमारे बीच बेंकर नाइडो जी आएंगे और मले साहब के अच्छे कारियों के बारे में बसाएंगे मैं यहाँ शादी के बात करने आयो इसकी राजनीती मत बनाई है सेर हमारे मेले साहब तो आपसे अच्छे काम के लिए होसला बांग रहे हैं यह अपने भांजे के रिष्टे के लिए क्या इद्धा भी नहीं करेंगे पशुपत्ली नाईडू को वोड़ दे मसी इतना कह दीजिए जाहिए वेंकर नाईडू जी जनता आपका वेट कर रही है जाहिए सर प्रीज सर सबको मेरा नमस्कार हमारे एमेलेश की पशुपती नाईडू जी बहुत ही मेहनती है इन्होंने काफी डिवलपमेंट करके हमारे क्शेतर को आगे बढ़ाया है ऐसे रिप्ति को वोड़ देकर जिताना हम सब की जिम्मेदारी है जूते से मारूंगा तुमें भगवान ने हाथ दिये तो किसी भी बात पर उनसे ताली बजाओगे तुमको दिमाग नहीं है या इस्तवाल नहीं करते कल तक मैं जिसका विरोध कर रहा था आज मैं रिष्टे के लिए उनकी प्रशंसा कर रहा हूं अगर किसी ने कोई बादा किया है और उसे पूरा किया है तो उसे ही वोट दो लेकिन अगर कोई रिष्टे से वोट मांगे बाप, भाई या पिता तो उसे वोट बन दो कुछ समझ में आया लीडर बनके तुमने कोई तीर नहीं मारा है कम से कमेक अच्छा पिता तो बनो अपनी बेटी के लिए उस मिलेटीन आइडू को मार देते हैं जी जा जी उसे जीना है लेकिन उसके भाणजे में उसकी जान बसती है वो नहीं बचना चाहिए हा माँ बोलो तुम्हारे मामा जी ने तुम्हारे जन्म दिन पर तुम्हें गिफ्ट में हरिका देने का वादा किया है मान गये तो हरिका का पती बनूंगा नहीं माने तो अपने ससुर का दामाथ बनूंगा हालो मेरी बार ध्यान से सुनो करते हैं तुम अब तक पहुंची क्यों नहीं मेरी आवाज आ रही है हलो हारी का तुम वहां से निकल जाओ तीस तुम्हारी चाहत्ता सुनाए नहीं देरा है हलो मेरे पापा के लोग तुम्हें मारने के लिए आ रहे हैं मैं यहां मंदर के मेले में हूं तुम का हूं कि अआ क्यों आै क्यों नहीं walking क치가 तुम्हेंए कि आपकाशा याच्फिक है क्यों एखम प्रिए अप्राइज़ बहुतको है कि नहीं हो मेरी अवा सनाई दे रही है हारी कार्देट कर दे दीडित कर दे आपकर देखित कर देखित कर देखित एंख के तुरत प्हुरत! मैं!!! मामा भान ये दोनों की मौत यहीं पर लिखी है मुझे अपनी ताकत पर विश्वास है भाग के पर नहीं अपना चाकू पकड़ो अपनी कमर को कस लो अपना पता लिख लो और अपनी जेब में रखो तुम्हारी बॉड़ी को घर बेजने की जिम्मेदारी मेरी येस नदी में तेरना मैंने सिखाया रिंग में खेलना मैंने सिखाया और अब मैंसे शिकार करना सिखाऊंगा स्क्राष्षपर ten तेर हुच्छ इत आपेसा स्पनान। और ते अवार अवर इपर अपकुर्ण और दूँए वहार राट बपकुर्णन। अपकुर्णन। अवार शब दुट्ट तुम्हारा खेल खतम इस साल ये मेला रंगों से नहीं तुम्हारे खून से रंगेगा आजाओ सब के सब आपने अपने बेटे को शादे के लिए भेजा और उसने गुंडे भेज दिये लगता है मैं कुछ समझ उसने क्या पाप किया है कि आपने उसे धोका दिया कोई पाप नहीं है लक्षमी उसका शराप है उसके पैदा होते ही समय मैंने उसके कुंडली देखी थी तब ही मैं समझ गया था कि यह मेरे बेटे की मौत का कारण बनेगा कार्तिक की कुंडली भगवाग श्री कृष्ण जैसी है जिसमें लिखा है कि कार्तिक का जन्म अपने मामा को मारने के लिए हुआ है लक्षमी आज उसका 24 वा जन्म दिन है किसी वही छण वेंकट की जान जा सकती है उसके लिए खत्रा बढ़ता ही जा रहा है ए भगवाण तुमने मुझे भविश्य देखने का श्राप क्यूं दे दिया एई तेरे सारे गुंडों के जिसम में अभी तो सिर्फ सांसे बची हैं यह रिपीट हुआ तो उनकी जान चली जाएगी अपने जीजा से कह देना आज से उनकी बेटी मेरे घर में रहेगी चल भाजे मैं नहीं जानता आप कैसा मैसूस कर रहे हैं लेकिन मैं बहुत टेंशन में हूँ कि मेरे सर आपके साथ क्या कर सकते हैं मैं भी ठक गया हूँ सर मैं नहीं जानता कि मेरे भाजे के बारे में किस से पूछा जाए यहीं पेरू किये याद में कौन है ब्रिगेटीर विजे प्रकाश वो चर्च के हमले में मारे गया ओफिसर्स की बॉड़ी देखने आए मतलब यह यहां के सबसे बड़े ओफिसर हैं पूरी च्छावनी के हैड है वो सर दिस्चार्शीट अगर मैं चूप जाता तो वो मुझे मार देता वो कारतिक के मामा है सर मुझे यकीन है वो ढेहा है सर मैं इसे देखता हूँ आप चलिए सर यह सब जुट बोल रहे हैं सर आपको मेरे साथ न्याय करना होगा सर मैंने तुम्हें कितनी बार कहा कि कारतिक शिवराम नाम का आदमी आडमी में नहीं है फिर से एक बार बोली है सर कार्तिक शिवराम नाम का कोई भी आदमी आर्मी में नहीं है सर मैंने सिर्फ आपको कार्तिक बोला था सर अगर ये मेरे भांजे को नहीं जानते हैं फिर इनको शिवराम नाम कैसे पता है सर अजय सर उसे कार्तिक के पास ले जाओ सर थैंक्यू सर, थैंक्यू सर मेरे भाणजे को मत बताना कि मैं आ रहा हूँ, वरना वो फिर से भाग जाएगा मैं उसे नहीं बताऊँगा, पर आपके भाणजे ने आमी क्यों जोईन की, किसी डर की वज़े से न नानी कि आप जो कह रही हैं वो सच है अहां बेटा, ये राज तुम्हारे नाना ने पच्चीस सालों से अपने सीनी में दबाए रखा, ये सच है क्या मा, पापा ऐसा कैसे कह सकते हैं यहार लाइफ और डेथ का माटर है और आप लोग इतनी लाइटली ले रहे हैं तोहर क्या करें बताओ, बस ये ट्रेन के नीचे तो कोई भी आकर मर सकता है लेकिन लोग तो कुंडली के बोच से मर रहे हैं इस बार तो क्या होगा ये भविश्यमानी मैं करूँगा आने वाली पंदरा तारिक को तुम्हारी शादी होगी बले इसके पिता के गुंडे रास्ते में आया मेरे पिता की कुंडली मैं हर हाल में तुम दोनों की शादी करवा के रहूँगा चल भांजे, ये लोग अंद विश्वास से कब बाहर निकलेंगे क्या पता आप देखी न, शहर्द आपकी बात मान जाए पर वो मानिंग के नहीं लक्ष्मी, यिद वो इसे मानते हैं तो वो सतर्क रहेंगे इसलिए भाग ये उन्हें इस पर विश्वास करने नहीं देगा मुझे डर लग रहा है लक्ष्मी मामा जी के लव का मैंटर भी दो दिन में सेट कर देता हूँ फिर दोनों शादिया एक ही साथ हो जाएंगी ऐसा क्या एए यहां हो क्या रहा है टीचर ने कंप्लेंड की है कि कोई उन्हें छेड रहा है अगर यह उन्हें मार रहे हैं तो हमारा हाल क्या होने वाला है कई वो हमारा कचुमर ना बना दे आज इसका फैसला करके रहूंगा हरीका को फोन कर अगर तुमने मुझे नहीं बताया कि कौन टीचर को परेशान कर रहा है तो नहीं जानते हो कि वो इन लोगों में नहीं है। एक बार ठीक से सोची है तो, उस दिन टीचर के आँखों में धूल चली गई थी, तब वो नोकर को बोल सकती थी, पर उसने उफ उफ करने के लिए सिर्फ आप इसे क्यूं का, क्यों कहा, आपके करीब आने के लिए, क्या गदे के जैसा लॉजिक दे रहा है, ठीक है वो छोड़िये, उसने आपको बहाने से घर बुलाया, आपकी मन पसंद मचली पका कर खिलाई, गले से कांटा भी निकाला, ये तो याद है ना आपको, बताईए उसने ऐसा क्यों किया, मेरे करीब आने के लिए, मुझे इस पर बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा है कि टीचर जी ऐसा कर सकती है, तो फिर ठीक है मामा जी, आप टीचर को कॉल कीजिए, उन्हें बताईए आपको छेडने वाले लड़के मिल गए, फिर असल मैक्टर सामने आएगा, इसकी गसम करेंगे वो सीधा मान जाएंगी, ठीक है, कहां है वो फूल्स, पीछे मुड़ो, यही है वो बदमाश, यही है वो इडियन, यही है, टीचर जी, फिर से एक बार देखो और मुझे बताओ, यही है वो, और मैं इसका साथी तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, यह दोनों ही है व करतिक ने प्लान बनाए था, अपने मामा और आपको मिलाने के लिए, अपने मामा और आपको मिलाने के लिए, तो आप तुम्हें क्या लगता है, वो टीचर मुझे इसलिए फोन करती थी, क्योंकि वो मुझे चाहती, उनके पास और क्या वज़ा है मामा जी, जो करेक्टर बनाया था, आपने उसको पूरा भांडा फोड़ दिया, आज के बाद आपका कनेक्शन कट, कनेक्शन कट, इस मौका चूग गया, तो टीचर आपको कमी नहीं मिलेंगी, हमारे प्यार को, फ्लीज बचा लीजिए, जाकर प्रफोस कीजे, मामा जी, आपके हाँ जोटाओ, इसको इसको इमामी दे दो, प्लीज, आप यादा देर मत करो, चाहिए, जाहिए, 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 मैं क्या करूँ, मामा ची, वो टीचर है, तो स्टुड़न की तदा क्या जा रहे है, वहे इस दे स्टाइल, स्टाइल का है मामा की, वा ere याज़, कमान! यहां रुकू गया मामा जी और प्रक्टिस कर रहा है मुझे गार्णा है मैं तुम्हे प्यार करता हम मैं तुम्हे प्यार करता हूब मैं तुम्हे डिचे Pauline है मैं वहे आपकरती हूआ रे हैं यहाज मग्ना एप गर्लीज जौना मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं बिच बिच में क्यों बोला हूं मैं ने आप मैं ग्रहों की गणना करता हूँ, ग्रहों और भाविशे की भाविश्य वाणी, पर आप एक महान आत्मा हैं जो योगशक्ती के साथ भाविशे को देख सकते हैं, क्या आपको मेरी समस्या का कोई समाधान देख रहा है क्या गुरुजी? हम मौत को तो नहीं रोक सकते, उसका समाधान ढूंड सकते हैं, लेकिन हम खद्रे के स्त्रोत का अगर पता लगा लें, तो सदर्क होकर हम मृत्यू आने से पहले ही उसके बारे में जान सकते हैं, मृत्यू पहले भी आ चुकी हैं, वो आपके बेटे के बहुत पास्ट से आकर निकल गई, आपके सारे प्रश्णों का उतर इसमें हैं, आपके सारे शाम के समय, दक्षिण की और वाहन के रूप में, चला अचो, मेरे को भी एक मामी मिली गई, मैं मौत की आवाज सुन सकता हूँ, सब कुछ बिल्कुल प्लैन के मुदाविक हुआ, मैं ब्रेक नहीं लगाता हूँ, तो क्या होता, चाहे रोड हो या बेट हो, तुम्हारी तरह स्पीड कंट्रोल थोड़ी कर सकता हूँ, भाई, लगता है उसके मामा और मामी शौपिंग करने के लिए शेहर गए, शौपिंग के लिए नहीं गए हैं, शादी से पहले थोड़ी प्रैक्टिस के लिए गए हैं, भाई, भाई, लगता है उससे बेवजा पंगा ले लिए, वो हमारा पीछा कर रहा है, उसे करने दे, हम उसके हाथ नहीं आने वाले, देच चला, साब आ बैठी मैं पंचर बना देगा, कर सेर्थ है, वो आने बीनियां आने कामा के लेड़ सेसित हैं भाई, God later, भाइब गाने, मोह है, झाल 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 भी अग्या हुआ बेटा कुछ नहीं वा माचिन्ता मत करो अपके हाथ में यह पट्टी के मंद्टे यह सब मेरी वज़े से वो जीप से कंट्रोल चूड़ीया और मामा जी का अक्सिडेंट थायर पंक्क्चर हो गया थाया जब पंक्चर हो जाता है तो कंट्रोल चूड़ जा जा ना, नम्भुद्री सरन्या में आगा किया है, एक वाहन के खत्रे के पारे में और तुम समझती ही नहीं, और यह हुआ, लिगता है कोई बड़ा खत्रा तुमारे रास्ते में है, वो पहले से परिशान है, और यह सुनेगा तो और बुरा लगेगा उसे, मेरी बात तो सुन कुछ नहीं है, पहले पापा को भविशवानी करने से रोको, वो हम सब को डरा रहे कुणली-ुणली के नाम पर, हमारे यहां से तक्रीबन हंडर्ड रिलेटिव्स आएंगे, अरे यहां पर तो 200 लोग पढ़े हैं सब की देखभाल करने के लिए, और आप शादी में सिर्फ के वाइस में भी एक किक है, मांग यहां लेंग्विज, कौन हो तुम? जान पहचान हम लोग बाद में भी कर लेंगे, पहले मेरी बात द्यान से सुनों, आपके बाथरून में छोटी सी सुराख किया है, उसमें छोटा सा टेहरा फिट किया है, पढ़े लिखी हो, समझदार कर दिया, तो आज का अपना वीडियो में सिले लेना, इसी को कहते हैं ब्लैक मिलिंग इंगलेश में, आगे आगे आगे, क्या टाइमिंग है, मैं तो उसके आने का इंतिसार कर रहा हूँ, आने दे उसे, ए तु अपने पत्ते डाल, तो यहां पर क्यों आया, तेरी मामी कहा है, वीडियो कहा है, अगर दस मिनट के अंदर तेरी मामी यहां नहीं आई, तो इंटरनेट पर होगा और पूरा इंडिया देखेगा, वीडियो कहा है। पॉल्वा विडियो कहा है पता है लंका जहन का समय हो गया है लगा दो आग तीन सो बच्चे हैं दुख हो रहा है आपको दुखी होने की जरूरत नहीं है मामा महांजे को अलग करने के लिए ये जरूरी है बियर फैक्टरी बनाने के लिए सोस्टल को जलना जरूरी है इसे टू बर्ट्स इन वन शॉट कहते हैं इंग्लेश में हुआ हो इए है और में किया हो आанд? कॉन बाइए पार नहीं हो जर नहीं हो करते हैं अरे अरे चल्दी पानी लाओ देखो कार्थिक ने कैसे आग लगा ही हमें परेशन ही दिये मीना वेंकर टाइडी को बुलाने का समय आगया हम फोन कुरू फोन कुरू अरे यल्दी करो आई डलो चलो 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 लेकिशागेवानी वेंकर पिठा अंदर बहु सारे बच्चे फस गए कोई भी अंदर नहीं जा पारा है झाल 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 झा कि विंकर्ट पेटा समान के आराम से पेटा जल्दी से अस्पता लेकर जाओ अरे भगवान यहां क्या हो रहा है मास्टर है क्या हो रहा है जी जागी जब मैं फेल्म देखकर आ तो खार्तिक और उसके दोस्तों ने मुझे मारने की कोशी कि मैं देखके मारे यहां पर चुप गया तो उसने आग लगा दी देखिए जी जाजी यह अगर जूट बोलाना तो बार तो फिर आप हमें सच क्यों नहीं बताते हैं आप इस वक्तिया क्या कर रहें और मेरी लोगो क्यों पीटा मिना की करन के कोई किसी को नहीं पीटता बताओ इसको क्यों पीटा मामा जी इसका मिने ने फोन कर के कि बोलो ऊस्च ये सब कर बताओ तुमारा भाज्या जवाब दे रहा है ना ही तुम मेरे साथियों पर विश्वास कर रहे हो ठीक है ये सल छोड़ दो मास्टर जी आप सच्चाई की मुरत है आप बताएए यहां क्या हुआ किसने किसको मारा और कौन कारण है और किसने इस हॉस्टल को जलाया बताएए असल में डरने की ज़रूरत नहीं है सच बोलिए कार्तिक में पीछा करते हुए दोरा बाबू पर सिलेंडर फेका वही उस सिलेंडर के फटने से पुरा हॉस्टल जल गया जब चाहे किसी को मार सकता है इसके मामा का सपोर्ट है इसलिए कुछ भी करेगा मामा जी मुझे दस मिनिट दीजे मैं सब कुछ क्लियर कर दूंगा देखो इसके गुस्से की वज़े से यह हॉस्टल जलकर खाक हो गया ऐसे पाला आया अपने भांजला मामा जी के खिलाफ एक सब्दी कहा ना तो छोड़ूंगा नहीं कार्तिक उसे छोड़ो मामा जी आप तीन सो बच्चे हैं तुम्हें क्या पता माबाप का दर्थ क्या होता है जी जा जी कैसा लगेगा जब इसे पता चलेगा कि कोई वीडियो है इसे कहते हैं शाक इंगलिश में मैंने उसे गुसे में मारा था सर लेकिन मुझे पता था उसके चुपी के पीछे कुछ है यह सब कुछ इस घिरों ने इंसान ने किया है सर मेरे कार्थिक को छोड़ दीजिए मैं देख लोगा आप चाहिए ए कार्थिक कार्थिक मुझसे घलती होगी उसको जब पीटा तब सच बता है मुझसे बदला लेने के लिए वो लोग तुम्हें फसाना चाहते हैं ठीक है चलो घर चलते हैं उस समय उसने न केवल मेरी बाहां को धक्का दिया सर बलकि उसने मुझे अपनी जिन्दगी से भी निकाल दिया। वही आखरी बार था जब मैंने उसको देखा मेरी जिन्दगी के अलावा वो मेरे खुशियां मेरी आत्मा सब कुछ ले गया सर। आपने उसे पाला पोसा है अगर आपने घुस्से में उस पर हाथ उठा दिया सिर्फ इस वज़े से कोई आमी जोइन कर लेगा क्या। मेरे दिल को छोड़कर गाओं में सभी ने ऐसा ही सोचा था। तीन साल लग गए असली कारण जानने के लिए। अगर वो शादी करना चाहता तो उसकी बात पकी करवा दो। अगर मैं किसी और लड़की के साथ शादी करना चाहता है तो उसकी शादी करवा दो। पापा प्लीज अगर पता होता आप ऐसी बाते करेंगे तो मैं आपके साथ यहां कभी नहीं आती। दिखे आप जब तक चाहेंगी मैं वेट करूँगी तुम रुको मैं एक पिता के रोप में उनके दर्द को समस्ता हूँ मेरी बेटी अब बैंगलॉर में काम करती है प्यार और शादी से दूर रहने के लिए मुझे पर यकीन नहीं तो इसी से पूछ लो इसके कोई ज़रूरत नहीं है कारतिक आएगा तो हम साथ में शादी करें हाँ हाँ वो आएगा लेकिन वो क्यों आएगा और कब आएगा वो क्यों आएगा जब तुमने उसे मारा और अब बदल गए हो उसका जीवन जीने का तरीका बहुत योजीब है इसने अपने भांजे को भगा दिया जब उसकी शादी मेरी बेटी से होने वाली थी हमारे साथ ये गंदा खेल खेल रहा है को इसका जवाब आप रुकिये मैं बात करता हूँ वो कहा है कब तक आएगा कुछ भी पता नहीं है उसके इंतजार में तुम्हें अपनी शादी को टालते रहना अच्छी बात नहीं है क्या आपको लगता है कि वो इतने समय तक मुझसे दूर रह सकता है वो वापस नहीं आएगा बेटा नहीं पिता जी मेरा दिल कहता है वो वापस दरूर आएगा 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 वो नहीं आएगा वो तुमसे नाराज होकर गया है नहीं आएगा कि इसका मतलब आप जानते हैं उसने ऐसा क्यों किया आप जानते आप जानते हैं भीटा सुनो तुम चुप रहा हो आपने ऐसा क्या का उससे आपने अजह क्या का उससे कि मुझे छोड़ के चला गया बेटा कार्दिक, इस वक्त कहां जा रहे हूँ? अब कुंडली के बारे में सहीत है नाना जी मैंने नानी की बात सुन ली थी जब वो मामा जी से कह रही थी कि आगे और खत्रा आएगा उस दिन मैं पुझा वाले कमरे में गया मैंने पढ़ा कि कुंडली में गाड़ी के बारे में लिखा था मैं ये देखकर हैरान हो गया वाहाँ मैं ये पढ़कर चौँग गया कि मेरी वजह से मेरे मामा जी की जान को हद्रा है कुंडली का भविश्य सच हो रहा था उसमें ये भी लिखा था कि अगला खत्रा आग के रूप में होगा और ठीक 24 घंटों के अंदर मेरी आखों के सामने वही हुआ तब मैंने समझा कि मेरी वजह से मामा जी की जान को खत्रा हो सकता है मैं ये कभी समझ नहीं पाया कि आप हमारी रक्षा करने की कोशिश कर रहे हैं मैंने आपको बहुत चोट पहुँचाई है मुझे माफ कर दीजे नाना जी मुछे में चला जाता हूं यहाँ से हा मैं लेकिन तुम जाओगी कहां बिटा इससे पहले कि मामा जी यहां आजाए मुझे यहां से जाना होगा मेरी वजह से मामा जी ने आर्मी जाने का सपना चौड दिया अब चाहे जो भी मुश्किल सामने आए मैं आर्मी जॉइन करके ही रहूंगा नाना जी लेकिन हारीका को क्या जवाब दोगी बिटा उसकी कोई सरत नहीं है नानी अगर तुम अपने मामाची की बलाई के लिए उनसे दूर रह सकते हो तो क्या मैं कुछ दिनों के लिए तुम से दूर नहीं है सकती हरीका ने मुझे बताया कि आखरी बार कार्तिक कश्मीर में था इसलिए मैं यहां आया सर वैसे एक वज़ा आप भी हैं जिससे मैं अपने भांजे से मिल रहा हूं मैं आपका यह ऐसान कभी नहीं बूलूंगा सर हम आपको आपके भांजे के पास नहीं ले जा रहे हैं ब्रिगेडियर ने तो आपको मुझे कार्तिक के पस ले जाने को कहा उसी ब्रिगेडियर ने आपको दो दिन तक कस्टडी में रखने का ओडर दिया है आपके भांजे के आसपास कोई कॉंस्प्रेसी चल रही है फिर से कहिए सार शायद कार्थिक की जान खत्रे में है अगर मेरा भांजा खत्रे में है तो उसका मामा वेंकट नाइडू युद्ध में है सार स्टाप ब्रिगेडियर का फॉन कराओ वट दा हैल इस है तुम्हें पता है मैं कौन हूँ पता है मैं भी कभी यही उनिफॉर्म पहनने के सपने देखा करता था लेकिन आज आपने मुझे बंदूक उठाने पर मजबूर कर दिया है आपने मेरे भांजे के बारे में छूट क्यूं बोला तुम जर्ना चाते हो कि कार्थिक के साथ क्या हुआ है गुलमर्ग चर्च हमला उस फमले को जिसने अन्जाम दिया था वो था लशकरे मुखंबत का चीफ अबूस्वार कश्मेर के कई आतनवादी हमलों का माश्टर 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 उन दरिंदों को 46 मासुम बच्चों और और औरतों को मारने में जरा भी शर्ण नहीं आई उस घटना ने हमारे 70 साल के धैरे को छोड़कर सीमा पार जाने पर मजबूर कर दिया ट्रैक, रिकॉर्ड और ट्रेनिंग को देखते वे इस मिशन के लिए दस सबसे पढ़िया पैरा कमंडो को चुना गया जो इस मिशन को बखोवी अंजाम दे सकते थे हमारी जानकारी के अनुसार भारी हत्यारों से लैस प्रशिक्षित आतंग वादी वहाँ है हमें उन सब को मार कर अभू उस्मान को जिन्दा पकड़ना है और इस उप्रेशन का नित्रित्व करेंगे कैप्टन कार्थिक शिवराम आप लोग अपने देश की सुरक्षा के लिए अपनी जान के परवा किये बगार सरहत पर जाकर उन्हें जवाब देने के लिए आई यू रेडी? यस सर्व अब उन्हें पता चलेगा कि जब हम सीमा पार करते हैं तो क्या होता है सर्व देन गो हिट देम हर्ड रिपेर फॉर टेखो आई रिखो अप्रोचिंग लोची डिशेंग करने जाए कि एैफ प्रुट मुझत रम एंग एफ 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 ठीज़ लिए कर दो कर दो कर दो टेक आल थे आफ देम आफ वान्स तरगे लुट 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 कमान बॉइस मुवफ कर दो साब कमार्दो दो कोई बशितार रुचाएए ठजूः टो अहृँ फंड़ूइ हृँ शच्टां देड़ ही राד काल आत्मुम्र हाँ वह एफ रह ऐफ अल्फा तो चाली मिश्न अप्लिष ये ऩाज छोफ घुपर प्रीच पेकप पॉई छोपफ उप्ञाट को बफ ब है बहुआ है ने डोच चोटू एक कैज सकते हैँ कॉरे दार धुआ है ङुआ है उआ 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 लुप्र लुह तुझाल , लेटन वेशाल इंज़ तुछ में सुछु तुछुट राल जर्युटिंग तुछुटिंग ते भी मुड़ेग है अले अले है सब था क्या थाई यह सर सब्सक्राइब प्र 카णी आया एक प्रकाइब आए आड़ ही अवे घंग पार जारी तो है कर्तिक सरे बैक सर्ण और अधिकिंग ऑफ सर्ट कर्तिक कर्तिक कम बैक वाट्स हैपलिंग दियर शर मिशन सक्सेस सर मेरी आपसे छोड़ी से एक बस्ट मेरे मामा जी मुझे ढूंदते हुए वहां तक आएंगे उनसे कहना उनका भांजा अखरी सांस तक देश के लिए लड़ कर्तिक को जिन्दा लुटाने के लिए रजाक में ये शर्ट रखी है कि उसके भाई को रियाग कर दिया जाए जो संभवनी है क्यों नहीं सर क्योंकि उस्मान जिन्दा नहीं है रास्ते में हैं इंटर्नल ब्लीडिंग की वज़़े से उसके मौत हो गई जैसे ही ये खबर उन्हें लगीगे वो कार्तिक को जान से माट डालेगे इसी वज़े से मैंने आपको हिरासत में लेने का आदेश दिया था कार्तिक के बदले उस्मान को वापस भेजने का आखरी समय कल रात तक का है तो फिर अब कार्तिक का क्या होगा सर हम अपना कोई मरा हुआ फौजे भी नहीं छोड़ते दुश्मनों के भीच फिर आप कार्तिक को वहां कैसे छोड़ सकते हैं आपको लगता है कि हम कुछ नहीं कर रहे हैं हम कार्तिक को बचाने के हर संभव कोशिश कर रहे हैं खून के रिष्टे से भी बड़ा हार्मी का परिवार है जब भी मैं वीडियो देखता हूं जिसमें कार्थिक को टॉर्चर किया जा रहा है मेरा खूल जाता है जब हमें एक जवान को बचा नहीं सकते तो किस काम की यह आर्मी यह जवान और यह ट्रेनिंग चाहिए बंदू के सिर्फ किसी के शाहिद होने पर सलामी देने के लिए है Enough! Enough! ब्रिगेडियर के नाते हर फौजी की सलामती मेरी जिम्हिदारी है हमने सैक्डो बार कोशिश की लेकिन हम नाकाम रहे मेरे पास एक प्रपोजल है पर एक ब्रिगेडियर एमोशनल डिसीजन नहीं ले सकता इसलिए मैंने रिजेक्ट कर दिया क्यों रिजेक्ट कर दिया सर? हम एक फौजी को अब उस्मान बना की भेज सकते हैं कार्ति को वापस लाने के लिए अगर हमने सही समय पर हमला किया तो कार्ति क सुरक्षित आ सकता है लेकिन इस प्लान में कमी है क्योंकि उस फौजी के लिए ये एक सुसाइड मिशन है वो मर भी सकता है जैसे ही उन्हें एसास होगा कि वो उस्मान नहीं है तो वो उसे गोली मार देंगे एक सैनिक को दूसरे सैनिक के लिए बलिदान करना ये नैती क्या किसी भी रूप से सही नहीं है और यही मेरी दूविदा है मैं जाओंगा सर वाट हाँ सर मैं आपके परिशानी समझता हूँ आप मुझे अबू उस्मान की तरह कपड़े पेनाओ तुम्हारा दिमाग खराब है अगर कार्तिक को कुछ हो जाता है तो मैं भी जिन्दा नहीं रहे पाऊंगा सर वो मेरी चान है अपने भांजे को मौत के मुझे लाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ सर एक ट्रेंड कमांडो के लिए भी ये मिशन मुश्किल है तुम तो गन भी नहीं चला सकते शायद तुमने कभी गन भी ना पकड़ी हो मुझे बले गन पकड़नी नहीं आती हो लेकिन मैं कार्तिक को किसी भी कोली से बचा सकता हूँ सर भाई उस्मान भाई को छोड़ने के लिए हिंदुस्तानी फोज ने हमारी शर्ट माल लिए पिताजी क्या हुआ वेंकट मैं आज कार्तिक से मिलने जा रहा हूँ पिताजी कार्तिक वापस आएगा आज से उसके देख बला आपको करनी है उसकी शादी भी आपको करानी है तुम ऐसी बाती क्यों कर रहे हो उससे कभी भी मेरी कमी का ऑइसास मत होने दीजेए और बागवार बिटा क्या हुआ है महां क्या हो रहा है बिटा तुम अपना ध्याम रखना माँ टीचर जिसे कहना मुझे माफ कर दे बिटा एक एक बार मेरी बात तो सुनलो बिटा को पने थे बार मेरी बार एक बार मेरी बार मेरी बार करही बार बाई। I मेरे भाई को किना भेज कोई भी साथ नहीं आएगा जब तक मेरा भाँजा छाउनी तक नहीं पहुचेगा उसे मत पताना कि उसमान की जगा मैं गया था सर हुचे खुचे रिध हुचे ख Bennett हुचे रिध ह悲व प्राण हाह हा Fleisch को तक में ग्हा दुचे माम्नि अया उसमी राज को लेकर जाना यहां से भांजे कर अई तक झान को कर्ट刃 कर औ कर फ्ट है कर द responds डाई Anda कर और द U कर द कर द ऑ दै를 हो एई! एई! मोँ अजाज कर दो कर दो आजा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो! कर दो! ठढ़ झालो! झालो! वाँ! करें लाँ, आरो! हुआ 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 है हुआ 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 है काथेक मामसी काथेक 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 लगेवरिये वा मंझाथ करनल刚प आरा मुपनलिए मंझाथ чтобы प्माँचिक काथ्पिए कीसा कर अभादा आससे ममनों मांझाथ यह एक बारा कॉनल ममाजी झाल नही प्मा कर दे हम वा मुपनलिए कॉल दब राइट नौ माँजी माँजी विंके टैडू हार नहीं मानना आपने असंभव को संभव किया है आपने अपने भांजे को बचा लिया है और आपको सिर्फ और सिर्फ सांस लेना है क्यों नौ क्या है इसन दो खुबश्व। क्युबश्चर साथ शुल आप स्यूप। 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 मेरे मयरे तोसे भीष का मीय निकाँ मामझे का इंड मेट विले मैरे मामाजी 어क्टल DOC अब्स अब्स अबुलेट मेरे मामुलिक्सान होगार मामाझे । मामा ज़ी, कमान, उठो! मामा जी, उठो! मामा जी, उठो! उठो मामा जे! आपी ने कहा था कि प्यार जो बहुत टाकत होती है. इससे हम भगवान का लिखा हुआ भाग ये भी बदल सकते हैं. तो साबित कीजे इस बात को मामा जी. साबित कीजिए और उठ जाए उठ जाए उठ जाए पामा जी उठ जाए कैसे कंट्रोल कर उसर इन्होंने मुझे सब कुछ सिखाया लेकिन इनके बिना कैसे जीना ये नहीं सिखाया मेरे माता पिदा की मौत हुई तब मैं अनाथ नहीं हुआ लेकिन आज एक पल में अपने मुझे अनाथ कर दिया अपने मुझे अनाथ कर दिया मामा जी अनाथ कर दिया अपने मुझे अनाथ कर दिया नहीं हुआ भुआ या मामा फिर से बोलो कैप्टेम कार्थिक शिवराम मामाची ये बात दुबारा मत बोलना भांचे मैं तुझे छोड़ के कही नहीं चाओंगा मामाची एक इंसान का निस्वार्थ प्रेम किसी भी कुंडली से बढ़कर है कुंडली एक विश्वास है लेकिन प्यार सच है ये कहानी इस बात का प्रमाण है कि प्यार सब से उपर है मामा एक असीमित संपत्ती है जो मा की तरफ से आती है मामा पिता की ही तरह प्यार देता है हमारी ये फिल्म मामा और भान्जे के प्यार को समर पिता है इसलिए इंगलिश फिल्में देखने चाहिए अब क्या करूँ? सॉरी, एक मिनटा अरे भान्जे अब क्या है मामा जी? ज़रा मुझे बता न कि शुरुवात कैसे की जाती है, मुझे नहीं पता है कुछ आइडिया देना मामा जी, ये कोई एक्जाम है जो मेरी नकल करके पास हो जाओ के ये कोई स्विमिंग नहीं है जो मैं आपको तैरना सिखा सकू बस फ्लो के साथ बैच आईए न अरे ये फ्लो मैं कहां से लो मुझे कुछ नहीं पता है मामा जी डॉंट डिस्टरबाँ अरे बांजे बांजे कौन था बांजा मेरा वो जूनियर है और मैं सीनियर हूना वो बिल्कुल नया है आप नहीं है क्या है कि चलो अपनोके साथ चलते हैं हां है रांजे क्या हुआ बांजे क्या हुआ भांजे क्या हुआ थे ख्रया क्यों तुझ नहीं हुआ मामा जी अरे तो फिर चिलाए क्यों तूम क्या है नम.. हा... क्या है क्या है.. लघभभइट.. ugsp ….. वाह.. क्या.. कव नै कौण ने क्या है.. अ doğ weight… प्रॉत्व आप अब जामी скby.. नो जो.. लघभभऴववश्ट कीली.. अ३श्ट.. वहु लचे हुण? का स्के तून जना….